हेलो दोस्तों, शेफाली किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे क्रिस्पी करारी आलू की टिक्की। इसे हम स्नैक्स के तौर पर या बर्गर में भी यूज़ कर सकते हैं। तो आइए recipe को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने एक मिक्सिंग बोल लिया है, उसके अंदर 3 से 4 बॉईल करके मैश किए हुए आलू ले लिए हैं। इसके बाद हम मीडियम साइज़ की एक अनियन लेंगे, उसे बारीक चॉप कर लिया है। और इसके बाद अब हम इसमें आधा कटोरी ब्रेड क्रम्स डालेंगे। इसे डालने के बाद अब हम इसमें आधा चम्मच रेड चिली पाउडर डालेंगे, 1 चम्मच हम धनिया पाउडर ऐड करेंगे, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे और 1 चम्मच चाट मसाला पाउडर ऐड करेंगे। और इसके बाद हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। और अब हम इसमें 2 बड़ी कटी हुई हरी मिर्चें डालेंगे। और अब हम इसमें 1.5 चम्मच या 2 चम्मच हम कॉर्नफ्लोर पाउडर डालेंगे। इन सब चीज़ों को हम हाथ से अच्छे से मिक्स करते हुए इसका एक डो प्रिपेयर करेंगे। ये देखिए, मैं इसे हाथों से मिक्स कर रही हूँ और इसका डो प्रिपेयर करेंगे। आपको ये Aalu Tikki की recipe यदि अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये देखिए, ये मेरा डो प्रिपेयर हो गया है। अब हम इसे 5 मिनट के लिए रेस्टिंग के लिए साइड में रख देंगे। और इसके बाद अब हम एक बोल लेंगे और उसके अंदर हम 2 चम्मच मैदा डालेंगे। और अब हम इसमें पानी ऐड करते हुए इसकी एक घोल प्रिपेयर करेंगे। ये देखिए, मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। अभी ये मुझे थोड़ा गाढ़ा लगा है और अब मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया है और अब ये स्लरी बिल्कुल तैयार है। अब इसके बाद हम आलू का डो और ये जो स्लरी हमने तैयार की है और एक प्लेट में हम ब्रेड क्रम्स ले लेंगे। और अब हम हाथों पर घी या तेल जो भी लगाना है वो लगा के उसे चिकना कर लेंगे और इस आलू के डो के छोटे छोटे पोर्शंस लेंगे और अब हम इसकी टिक्की बनाएंगे। ये देखिए, मैंने पहले इसे रोल किया है और अब हम इसे टिक्की का शेप देंगे। ये देखिए, इसे हम इस तरह से बनाएंगे। ये हमारी टिक्की रेडी हो गई है। अब इसे हम सबसे पहले इस मैदा के घोल में कोट करेंगे।
ये देखिए, ये टिक्की बन गई है। इसे सबसे पहले हम मैदे के घोल में कोट करेंगे और इसके बाद हम इसे ब्रेड क्रम्ब से कोट करेंगे। मैंने इसे प्लेट पे रख दिया है और इसके ऊपर हम ब्रेड क्रम्स डालेंगे इस तरह से और इसे कोट करेंगे। ये देखिए, मेरी पहली टिक्की रेडी हो गई है। इसी तरह से हम और भी बची हुई टिक्कियाँ रेडी कर लेंगे। ये देखिए, सारी टिक्कियाँ अब रेडी हो गई हैं। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर लिया है और उस पर एक पैन रख दिया था और उस पर तेल डाल दिया है। जब ये तेल गर्म हो जाएगा तब हम एक एक करके इन टिक्कियों को इसमें डालेंगे। ये देखिए, मैं डाल रही हूँ और इन्हें फ्राई करेंगे। इस टाइम पर गैस का फ्लेम हम मीडियम लो ही रखेंगे। अगर हम इसका फ्लेम हाई कर देंगे तो ये टिक्की बाहर से सिक जाएगी बट अंदर से कच्ची रह जाएंगी। हम इन्हें धीमी आंच पर इसी तरह से सिकने देंगे। जब ये टिक्कियाँ एक साइड से थोड़ी थोड़ी सिक जाएं, उसके बाद हम इन्हें टर्न करेंगे। ये देखिए, ये एक साइड से सिक गई हैं। अब हम इन्हें स्पैचुला की हेल्प से टर्न कर रहे हैं। देखिए, मैंने दूसरी भी टर्न कर दी है और इसी तरह से हम इन्हें पलट पलट कर क्रिस्पी होने तक सेकेंगे। इन टिक्कियों को सेकने में लगभग 5 से 7 मिनट का टाइम लगता है। ये देखिए, मैं इन्हें पलट पलट के सेक रही हूँ। इस टिक्की की recipe को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आप कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी। अब देख।